सर्दियों का मौसम आने वाला है और मार्केट में आंवले आने भी शुरू हो गए हैं। आंवले से हम बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, जैसे आंवले का मुरब्बा, आंवले की कैंडी। आज हम बनाएँगे आंवले का झटपट बनने वाला अचार। आंवला हमारी सेहत के लिए, हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें विटामिन सी और आयरन भरपूर मात्रा में होता है। आंवला खाने से Immunity भी स्ट्रॉन्ग होती है। Hello everyone, I am Sunita, welcome to my channel. तो चलिए शुरू करते हैं आंवले का अचार बनाना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आंवले का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ 500 ग्राम आंवले लिए हैं, जिन्हें अच्छे से धो लिया है। अब हमें इन्हें बॉईल करना है। इसके लिए हम इसमें पानी डालेंगे। पानी इतना डालें कि आंवले इसमें भीग जाएं। अब इसे फुल फ्लेम पे हमें 15 मिनट के लिए उबालना है। आंवले को हमें फुल फ्लेम पर रखना है और इसे तब तक उबालना है जब तक कि ये अपने आप से फटने ना लगे। इसमें जो क्रैक्स हैं वो अपीयर होने चाहिए और ये अपने आप से खुलने लगे। इसमें लगभग 15 मिनट का टाइम लगेगा। देखिए, इस तरह से इसमें क्रैक्स अपीयर होने लगे हैं। मैं आपको दूसरा आंवला दिखाती हूँ। तो इसे हमें तब तक ही बॉईल करना है जब तक ये अपने आप से फटने लगे। इसे हमने ज़्यादा देर तक बॉईल नहीं करना, ज़्यादा देर तक नहीं गलाना है। आप इसे हाथ से हल्का सा दबाएंगे तो इसकी जो फलियां हैं वो अलग होने लगेंगी। अब इसमें से हम पानी निकाल देंगे और इस तरह से हाथों से ही इसे जो इसकी फलियां हैं उसे अलग कर लेना है और इसे 15 मिनट के लिए हवा में सूखने के लिए रखना है। अब हमें इसके लिए मसाला बनाना है। तो एक पैन में आप लें 1.5 चम्मच सौंफ, आधा चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच राई के दाने। गैस का फ्लेम लो रखें और लो फ्लेम पर इसे थोड़ा सा भून लें जब तक कि इसमें से अच्छी खुशबू ना आने लगे। इसमें जो मॉइस्चर है मसालों का वो ख़त्म हो जाना चाहिए। राई हमने ज़्यादा नहीं डाली है क्योंकि आंवले वैसे ही खट्टे होते हैं, तो राई का यूज़ कम ही करें। मसाले हमारे भुन चुके हैं। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे हल्का ठंडा करके मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। मसालों को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, इन्हें हल्का मोटा ही रखना है। इस तरह से पीस के मसालों को अभी अलग रख दें। आंवले में हम डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ मैंने 100 ग्राम हरी मिर्च ली है, जिसे मैंने इस तरह से काट लिया है।
कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल लें और इसे अच्छा धुआँ आने तक गर्म करें और फिर गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा कर लें। जब हम अचार बनाते हैं तो तेल हमें हल्का गर्म या ठंडा ही लेना चाहिए। तो अब इस मैंने इसे गर्म करके ठंडा कर लिया है। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पर रखें और इसमें डालें वन फोर्थ चम्मच अजवाइन और दो चुटकी हींग। अजवाइन और हींग दोनों ही पेट के लिए बहुत अच्छी होती हैं। अब इसमें हम मिला देंगे हमारे पिसे हुए मसाले। इसे तेल में अच्छे से मिला लें। तेल में मिलाने के बाद इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इसमें हरी मिर्च डाली है, इसीलिए मैं लाल मिर्च पाउडर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्च ऐड करें। साथ ही डाल दें आधा चम्मच हल्दी। अच्छे से मिला लें और अब इसमें हरी मिर्च डाल दें। लो फ्लेम पर हरी मिर्च को दो मिनट के लिए मसाले में पका लें। मसाला जब हरी मिर्च के साथ अच्छे से मिल जाए, हम इसमें ऐड करेंगे नमक। मैं यहाँ एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लें। अब हम इसमें मिलाएंगे आंवले, जिसे हमने पंद्रह मिनट के लिए हवा में सुखाया था, जिससे उसमें से मॉइस्चर निकल जाए। इस तरह से मैंने उसको फलियां हैं उसकी अलग कर ली हैं। सारा आंवला मसाले में डाल दें और मसाले के साथ इसे अच्छे से मिला लें। लो फ्लेम पर आपको इसे तीन से चार मिनट तक ही पकाना है, इसे हमें ज़्यादा नहीं गलाना। तो तीन से चार मिनट तक इस तरह से मसाले में मिला लें और लो फ्लेम पर आंवले को रख दें। चार मिनट के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। आंवले हमारे अच्छे से पूरी तरह ठंडे हो गए हैं। अब हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करेंगे। इस तरह से आप कोई भी कांच का जार ले लें और इसमें आंवला डालें। आंवले का अचार रेडी है। आप इसे फ्रिज में रखें जिससे ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। और आंवले का अचार इस तरह से थोड़ा-थोड़ा बनाएं, जब ख़त्म हो जाए तो फिर थोड़ा और बना लें।
आंवले का अचार रेडी है। Thanks for watching.